हलो माई डियर एस्पेक्टेड विवर्स वेलकम इवान टो दी यूट्यूब चैनल लाइफ इस ओसम सिविल तो आज जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं प्लाउट का साइड जो है बावीस बाई थीव स्पीट में बना हुआ प्लान है और इस प्लान के अंदर इसका कॉलम साइज कॉलम पोजिशन काफी छोटा प्लान है जैसे कि साम दुकान ही नीचे दुकान और पार्किंग रहेगा और फर्स्ट फ्लोर में जो है वन बीच के का पोर्शन है इस तरह से कंस्ट्रक्ट किया गया और डिजाइन भी इस तरह से और इसमें और क्या-क्या जुड़े जानकरिया आप ले सकते हैं कुछ डिजाइन्स या फिर आपको हेल्फुल होने के जैसे कुछ बदाना चाहता हूं तो बने रहे यह वीडियो में फुरान तक आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर देजाए चैनल को लाइफ इस ओसम सिबिल को और इसी तरह से और चैनल को जानकरिया आपको मिलते रहेंगे तो दीकिया दोस्तों इसमें क्या करता है जैसे कि ग्राउंड फ्लोर यह वाला मैप जो है ग्राउंड फ्लोर का यह फर्स्ट फ्लोर का प्लान है विस्तार में जान लेते हैं अगर आपको पेड़ प्लांस चाहिए मेरा मोबा करके बाद के बारे में आपको मैं समझा दोंगा लेट सई जिसे की दोस्तों यह ग्राउंड फ्लोर यह फर्स्ट फ्लोर है यहां पर एक शॉप इधर एक शॉप लेगा दो कुल मिला कर दो शॉप से इसके अंदर यहां पर एक शॉप इधर एक शॉप है यहां पर पार्किंग रहेगा वहां पर आप चाहे तो एक बाइक्स वगेरा फार कर सकते हैं कार पार्किंग के लिए थोड़ा से डिफिकल्ट हो सकता है उतना कुछ जगा भी नहीं है 22 फीट है अगर मान लेज़े 22 फीट के अंदर 10 से 12 फीट का 12 से 13 फीट तक आपका स्टेर्स चले गए तो पागी का जगा नहीं रहेगा फिर नेक्स्ट यहां पर पार्किंग रिया 21 फीट चेंज का north की तर gamma कि तरब से इसका एंटर रिणया औंड एक प्लोट है वेज्ड डिफार उसके लिए यहां पर शॉफ भी निकला जा सकता है यहां पर एक इधर एक इस तरह का corner plot shop सा जाएंगे यहां पर और एक एक shop का size जो है 10-13-16 फिट कर रहेगा और दूसरा ओला shop का size जो है 10-16 फिट कर रहेगा यहां पर नौर्थ फिर दिखेंगे यहां पर parking 21 बारा फिट चेंज का पार्किंग है रहा फिर यहां पर एक staircase आ जाएगा तो staircase का size 21-12 फिट चेंज का staircase इस तरह से यहां से entrance रहेगा और यहां पर रूख करते हैं और east की तरफ 22 फिट चेंज इधर वेस्ट की तरफ जो इसका main नौर्थ वेस्ट ग्राउंट फ्लोर का प्लान होगा यहां पर कॉलम आजाएगा और इधर एक कॉलम आजाएगा बात करते हैं फिर्ट फिर्ट फ्लोर में किस तरह के एक हॉल आजाएगा दस बै तीन दस तीन बै ग्यारा फिट का एक हॉल लीजे फिर वहां से इधर एक किचन नसाद बै नव फिट का किचन लिया गया है यहां पर यूटिलिटी यानि कि कपड़ा वाश करने के लिए उसके लिए आपको सायग हो सकता है दो नव बै नव फि इस तरह के इसका प्लान और डिजाइन बनाएं गया और बात करते हैं कॉलम साइजस कॉलम साइजस देखिया नोव बारा इंच का कॉलम लिया गया और उसको कॉस्ट आफ कंस्रेक्शन लगवा ग्राउंड फोर में आपको सड़े नव लाग तक सड़े नव से लेके सड़े 10-11 लाग तक लग जाएंगे फर्स्ट फूर पर आपको करीब 7-8 लाग रुपए लगेंगे इसी तरह से नेक्स्ट फूर गयता आपको 8-9 लाग तक लग जाएंगे इस तरह का यह प्लान और सिंपल से डिजाइन बनाएं गया कैसे लगा वीडियो जरूब बताएगा अग को थैंक्यू सो मच आप अपने कीमती समाई देखे सुड़े को पूरा अंतक देखे ना उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद इसी तरह से जुड़े रहेगा लाइक करते रहेगा और शेर और सपोर्ट करते रहेगा थैंक्यू हाव ग्रेट ड़े झाल सबस्क्राइब करते हैं जर खरूबह झाल सबस्क्राइब करते हैं